तो देखो सल्फर ट्राइऑक्साइड जो है, क्या ये इलेक्ट्रोफाइल है या नहीं, वो चेक कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रोफाइल का जो बेसिक हमारे पास डेफिनेशन होता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ जो होती है वो इलेक्ट्रोफाइल कहलाती है, जो कि इलेक्ट्रॉन लविंग होती है, क्योंकि खुद के पास क्या है, डेफिशिएंसी है, तो क्या चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन की तरफ जाए, तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, या फिर आप कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन लविंग होते हैं electrophiles. अब SO3 के लिए क्या है, SO3 का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे यहाँ पर SO3 कुछ इस तरह का बनता है, सल्फर ट्राइऑक्साइड, ठीक है। और जो electrophiles होते हैं वो दो तरह के होते हैं, electrophiles आपके दो तरह के हो गए। एक होते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं, जिन पे आपको दिख रहा है कि पॉजिटिव चार्ज है, और दूसरे तरह के होते हैं न्यूट्रल, उसमें कोई भी आपको पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज नहीं दिखेगा, वो न्यूट्रल हो गए, लेकिन फिर भी वो क्या हो गए, इलेक्ट्रोफाइल, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। तो ये चीज़ें चेक कैसे करनी है, यहाँ पर देखो SO3 कोई भी आपको पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, ये एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल आपके पास है। लेकिन जो बेसिक डेफिनेशन रहता है वो ये रहता है कि जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो ऐसी स्पीशी होती है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो। अब डेफिशिएंसी से क्या मतलब होता है, यहाँ पर डेफिशिएंसी का मतलब होता है कि उसमें इलेक्ट्रॉन्स कम हो, उसका ऑक्टेट पूरा ना हो। ऑक्टेट मतलब कि उसके बाहर वाले जो शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स ना हो, ऑक्टेट पूरा मतलब एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे होने चाहिए। लेकिन अगर आप यहाँ पर चेक करोगे सल्फर के अराउंड कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, one two three four five six seven eight nine ten, तो ये तो ऑक्टेट को भी एक्सीड कर रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं है, डेफिशिएंसी नहीं है, ऐसी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। तो किस तरह से ये इलेक्ट्रोफाइल हुआ, तो एक्चुअली क्या होता है, SO3 electrophile होता है, पर उसका रीज़न देखो, तो जो इसका रीज़न आता है वो आता है रेजोनेंस। तो ये इलेक्ट्रोफाइल है, SO3 electrophile है, किस वजह से, due to resonance, due to resonance. तो आपको पता होना चाहिए रेजोनेंस की वजह से SO3 क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल होता है। रेजोनेंस क्या होता है, पाई इलेक्ट्रॉन का शिफ्ट होता है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है एज कंपेयर टू सल्फर, तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो इस तरह से शिफ्ट हो जाती है ऊपर। तो यहाँ पर आप कह सकते हो यहाँ पर आ जाता है नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर आ जाता है डेल्टा नेगेटिव कह सकते हो, और यहाँ पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव यहाँ पर चार्ज जनरेट हो रहा है on sulphur due to resonance, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से शिफ्ट हो रहे हैं, उसी वजह से क्या हो रहा है, सल्फर पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, जिसकी वजह से वो as a as an electrophile act करता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो SO3 होता है वो एज एन इलेक्ट्रोफाइल एक्ट करता है, बेशक उसके पास पॉजिटिव चार्ज नहीं है। तो क्या रीज़न है, वो न्यूट्रल है और साथ में रेजोनेंस की वजह से रेजोनेंस की वजह से वो इलेक्ट्रोफाइल एक्ट करता है। कई और एग्जाम्पल्स हो गए न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल के, तो वहाँ पर रीज़न वो भी आ जाते हैं। कई जगह आपके पास देखने को मिलता है कि सेंट्रल एटम का ऑक्टेट पूरा नहीं होता है। फिलहाल SO3 के लिए रीज़न क्या है, रेजोनेंस, और ये इलेक्ट्रोफाइल होता है।